जय हिंद दोस्तों, मैं संतोष कुमार चौहान आपका स्वागत करता हूं animalphysiology पार्ट सेवन में। आज के इस वीडियो में हम लोग जो है Pancreas के बारे में जानेंगे। इससे के पहले के वीडियो में हम लोगों ने स्टमक के बारे में अच्छे से जाना है। यह जो animalphysiology सीरीज है, part by part video upload किया जा रहा है। आपको सारे वीडियो जो है प्लेलिस्ट इसका अलग से बना हुआ है, वहां से आप लोग जो है एक एक करके देख लेना। और जो भी वीडियोस हैं इसके नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से नोट्स को डाउनलोड कर लेना और अच्छे से नोट बना लेना। पहले वीडियो को अच्छे से समझ लीजिए, तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको पूरे अच्छे ढंग से समझ में आएगा Pancreas के बारे में। तो हम लोग जानते हैं Pancreas भी एक डाइजेस्टिव ग्लैंड है, ठीक है, पाचन ग्रंथि है, क्योंकि इससे पाचक एंजाइम जो है स्रावित होते हैं, स्रावण होते हैं, जो स्टमक के नीचे पाया जाता है। और यह जो Pancreas है, ये क्या है बच्चों? ये Pancreas है, Pancreas. और ये क्या है? स्टमक। तो Pancreas जो है स्टमक के नीचे, ठीक है, मिक्स ग्लैंड के नाम से भी जाना जाता है Pancreas को। उसको हम लोग जो है आगे जानेंगे कि क्यों जाना जाता है। हम लोग यदि आउटलाइन देखें तो हम लोग जानेंगे कि इसमें एक्सोक्राइन एंडोक्राइन सिक्रेशन कैसे होता है, इसमें कौन-कौन से एंजाइम पाए जाते हैं, इसका स्ट्रक्चर को अच्छे से जानेंगे और इससे सिक्रेट होने वाले एंजाइम्स के वर्क के बारे में जानेंगे। और इसमें जो बाइकार्बोनेट आयन है, जो mainly bile juice, sorry bile juice नहीं, पेनक्रियाटिक जूस बनाता है, उसका सिक्रेशन किस प्रकार से होता है उसको जानेंगे और इसके एंडोक्राइन फंक्शन के बारे में जानेंगे। एंडोक्राइन, एक्सोक्राइन अभी हम लोग जानने वाले हैं। तो देखिए, यह स्टमक के नीचे Pancreas पाया जाता है, जो यह डाउडेनम में खुलता है। डाउडेनम स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है। तो Pancreas का यदि कार्य देखें हम लोग तो Pancreas का 99% कार्य जो है एक्सोक्राइन फंक्शन होता है। एक्सोक्राइन मतलब क्या? जैसे कि कोई डक्ट है, ठीक है, डक्ट, यदि डक्ट में किसी ग्लैंड से, किसी ग्रंथि से जो भी हार्मोन और प्रोडक्ट यदि डक्ट में स्रावित होते हैं तब उस कंडीशन में एक्सोक्राइन कहा जाता है। और एंडोक्राइन कब कहा जाता है? यदि किसी ब्लड वेजल में, ठीक है, ये क्या है, blood vessel, B W P भी मतलब क्या, ब्लड वेजल, यदि कोई पदार्थ को किसी सेल द्वारा या किसी ग्लैंड ग्रंथि द्वारा यदि ब्लड वेजल में स्रावित किया जाता है, छोड़ा जाता है और टारगेट सेल तक पहुँचाया जाता है, तब उसको हम लोग एंडोक्राइन फ़ंक्शन कहते हैं। तो देखो पेनक्रियाज में जो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन है फ़ंक्शन है, इसको हम लोग जान लेते हैं। तो एक्सोक्राइन फ़ंक्शन 99 परसेंट और एंडोक्राइन फ़ंक्शन जो है एक परसेंट पाया जाता है। ठीक है जी। पेनक्रियाटिक जूस, एक्सोक्राइन में जो है पेनक्रियाटिक जूस स्रावित होता है, जिसका कॉम्पोजिशन देखें तो इसमें मेनली आपको जो है वाटर नज़र आएँगे और सोल्यूट। तो सोल्यूट को फिर से बांटा गया है इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक में, कार्बनिक कार्बनिक और अकार्बनिक में। तो जो अकार्बनिक पदार्थ है, सोडियम आयन, क्लोरीन आयन, ये बाइकार्बोनेट आयन, ठीक है, जिसको अभी हम लोग आगे जानेंगे डिटेल से इसका श्रावण कैसे होता है। ऑर्गेनिक पदार्थ में क्या पाया जाता है? Mucin, proteolytic enzyme, lipolytic enzyme, amylolytic enzyme, trypsin inhibitors. तो ट्रिप्सिन को इनहिबिटर करने वाला केमिकल पदार्थ भी इससे सिक्रेट होता है। एमाइलोलैक्टिन मतलब एमाइलेज बॉन्ड को ब्रेक डाउन करता है, मतलब जो कार्बोहाइड्रेट में पाए जाने वाले एमाइलेज जो बॉन्ड हैं उनको ब्रेक डाउन कर आ, करने का काम करता है एमाइलोलाइटिक एंजाइम। लिपोलाइटिक जो है लिपिड को तोड़ता है, प्रोटियोलाइटिक जो है प्रोटीन के पेप्टाइड बॉन्ड को तोड़ता है, ठीक है, जिसको हम लोग आगे जाने वाले हैं। तो ये सारे जो केमिकल हैं, जो पदार्थ हैं, यह एक्सोक्राइन सिक्रेशन का हिस्सा है। आगे देखिए एंडोक्राइन सिक्रेशन जो है एक परसेंट होता है। एक परसेंट में आ जाते हैं alpha cell, beta cell, gamma cell और पीपी सेल, ठीक है, जिसको एफ सेल के नाम से भी जानते हैं। तो जो अल्फा सेल है बच्चों, उसमें से ग्लाइकोजन का स्रावण होता है और बीटा सेल से इंसुलिन का स्रावण होता है, गामा सेल से सोमेटोस्टेटिन का स्रावण होता है। और यह सोमेटोस्टेटिन क्या करता है, देखो जरा, यह सोमेटोस्टेटिन जो है यह इंसुलिन को ब्रेकडाउन करता है, ब्रेकडाउन सॉरी ब्रेकडाउन नहीं, इनहिबिट करता है, इसके सिक्रेशन को नेगेटिव फीडबैक देता है, मतलब रोकता है। और सोमेटोस्टेटिन जो है ग्लूकेगोन को भी क्या करता है, नेगेटिव फीडबैक देता है, सिक्रेशन को रोकता है, ठीक है। जैसे यहाँ देख रहे होंगे जो एक परसेंट में alpha cell, beta cell, PP cell, alpha cell, gamma cell ये आ जाते हैं। इनको एक साथ आइसलेट ऑफ लेंगरहैंस के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जानते हैं? आइसलेट ऑफ लेंगरहैंस के नाम से जानते हैं, ठीक है।
अब हम लोग जानने वाले हैं जो एंजाइम्स हैं वो कैसे काम करते हैं, कौन कौन से टाइप। तो हम लोगों ने कितने टाइप के एंजाइम देखा है, प्रोटियोलाइटिक, लिपोलाइटिक, एमाइलोलाइटिक, ठीक है, ट्रिप्सिन इनहिबिटर। तो इनके बारे में जानते हैं वो कौन कौन से एंजाइम हैं जो प्रोटीन का पाचन करते हैं, जो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करते हैं, जो लिपिड का पाचन करते हैं, या फिर उसको पाचन कहने का मतलब ब्रेकडाउन करना, ठीक है, बड़े मॉलिक्यूल को छोटे मॉलिक्यूल में तोड़ना। देखो बच्चों, यहाँ पर जो है प्रोटियोलाइटिक एंजाइम में पाया जाता है पहले नंबर ट्रिप्सिन, दूसरा काइमोट्रिप्सिन, तीसरा है कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, ठीक है। अब यह जो ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन है, यह प्रोटीन, देखो प्रोटीन जो है एमिनो एसिड से मिलकर बना है, तो यह प्रोटीन को पेप्टाइड में चेंज कर देते हैं। वो प्रोटीन में लगभग जो है 100 या 100 से ज्यादा, ठीक है, ज्यादा एमिनो एसिड पाए जाते हैं। पेप्टाइड में यह 18 से लेकर 99 तक, ठीक है, पाए जाते हैं। तो यह जो ट्रिप्सिन है, काइमोट्रिप्सिन, यह प्रोटीन को किसमें तोड़ देता है? पेप्टाइड में, छोटे छोटे टुकड़ों में थोड़ा तोड़ देता है। प्रोटीन बड़ा टुकड़ा है, पेप्टाइड छोटा टुकड़ा है। और यह कार्बोक्सी पेप्टाइडेज क्या करता है? यह कार्बोक्सी पेप्टाइडेज जो एमाइनो एसिड के कार्बोक्सिलिक ग्रुप को तोड़ता है और छोटे छोटे एमाइनो एसिड में तोड़ देता है। तो यह हम लोगों ने काम देख लिया ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज का। अब हम लोग जानते हैं यह जो है प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है ना, क्योंकि यह प्रोटीन का ब्रेकडाउन कर रहे हैं, इसीलिए इसको प्रोटियोलाइटिक एंजाइम कहते हैं, है ना बच्चों। ठीक है, चलिए अब आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। देखिए लिपोलाइटिक एंजाइम, ठीक है, लिपोलाइटिक एंजाइम मतलब लिपिड को तोड़ने वाला एंजाइम। तो इसमें कौन कौन सा है? Pancreatic lipase, cholesterol esterase, phospholipase, ठीक है। ये भी क्या करते हैं? लिपिड या फैट को तोड़ते हैं। तो देखो फैट है तो पेनक्रियाटिक जो लाइपेज है यह फैट को तोड़ देता है, free fatty acid two monoglycerate, two mono नहीं बन रहा है, एक बार फिर बोलता हूं, टू मोनोग्लाइसेरॉइड, मोनोग्लाइसेरॉइड के नाम से भी जानते हैं इसको। तो इसमें तोड़ता है कौन? पेनक्रियाटिक लाइपेज फैट को free fatty acid plus two monoglycerol two mono acyl glyceroids में तोड़ता है और मोनोग्लाइसेरॉइड्स में तोड़ता है। देखो लंबा होता है तो पढ़ने में थोड़ा दिक्कत जाता है ना, आम बात है। कोलेस्ट्रॉल एस्टरेज, कोलेस्ट्रॉल एस्टरेज जो एंजाइम है वह कोलेस्टर एस्टर, कोलेस्टेरॉल एस्टर को तोड़ता है। किसका ब्रेकडाउन करता है? कोलेस्ट्रॉल एस्टर को, और छोटे छोटे फैट मॉलिक्यूल्स में तोड़ने में जैसे में तोड़ देता है, ठीक है।
और फोस्फोलाइपेज क्या करता है? फोस्फोलाइपेज जो है फोस्फोलिपिड को तोड़ देता है फैटी एसिड में, ठीक है। इस प्रकार हम लोगों ने पेनक्रियाटिक लाइपेज, कोलेस्ट्रॉल एस्टरेज और फोस्फोलाइपेज जो लिपोलाइटिक एंजाइम है, लिपिड को तोड़ने वाले एंजाइम है, उसके बारे में जाना, ठीक है। नोट्स आप लोग डाउनलोड कर ही लेना, ठीक है। अभी बस समझिए, ठीक है, अभी बस समझिए। देखिए अभी हम लोग जानेंगे एमाइलोलाइटिक एंजाइम, मतलब कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने वाले एंजाइम। कार्बोहाइड्रेट के अंतर्गत स्टार्च आते हैं, ग्लाइकोजन आते हैं, ठीक है। तो यह पेनक्रियाटिक जो एमाइलेज हैं, यह स्टार्च को, ग्लाइकोजन को, जो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है ये, उनको तोड़ देते हैं डाइसेकेराइड में और ट्राइसेकेराइड में तोड़ देते हैं। ये बड़े मॉलिक्यूल हैं, ये छोटे मॉलिक्यूल हैं। लेकिन यह पेनक्रियाटिक एमाइलेज जो है सेल्यूलोज का किसी भी प्रकार से डाइजेशन या फिर उसका ब्रेकडाउन नहीं कर पाते हैं। डाइजेशन कहने का मतलब ये बड़े मॉलिक्यूल को छोटे छोटे मॉलिक्यूल में ब्रेकडाउन करना, ठीक है जी। चलिए ये हो गया एमाइलोलाइटिक एंजाइम के बारे में। अब हम लोग जानते हैं स्ट्रक्चर ऑफ पेनक्रियाज के बारे में जानते हैं कि पेनक्रियाज को देखो यहाँ पर मिक्स ग्लैंड के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसमें एंडोक्राइन फंक्शन भी होता है और एक्सोक्राइन फंक्शन भी होता है, इसीलिए पेनक्रियाज को मिक्स ग्लैंड के नाम से जानते हैं। तो इसका संरचना देखें, इसका डायग्राम देखें तो कुछ इस प्रकार यह जो है प्रतिबिंबित होती है, मतलब दिखाई देती है। तो देखो पेनक्रियाज में आपको यहाँ जो डक्ट दिखाई दे रहा है, जो पाइप दिखाई दे रहा है, उसको बोलते हैं पेनक्रियाटिक डक्ट, ठीक है। ये पेनक्रियाटिक डक्ट है जिससे पेनक्रियाटिक जूस इधर से कलेक्ट होकर के निकलता है, ठीक है। अब देखो यहां से देखेंगे तो ये जो है एक परसेंट एंडोक्राइन क्या होता है, सिक्रेशन होता है, एंडोक्राइन एंडोक्राइन सिक्रेशन होता है। और बाकी इतना जो भी है ये क्या है, 99% एक्सोक्राइन है, ठीक है। एक्सोक्राइन मतलब किसी डक्ट में सिक्रेशन होंगे और ये ब्लड वेजल के माध्यम से स्रावित होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर पाए जाते हैं alpha cell, beta cell, gamma cell, PP cell. इससे क्या क्या स्रावित होता है इसको हम लोग और अच्छे से जानेंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ फोकस कर लेते हैं इसके डायग्राम में। यहाँ पर एक परसेंट जो है ये सेल पाए जाते हैं और यहाँ देखो पेनक्रियाटिक एसिनी, जो यहाँ पर ये गोल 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 ये संरचना दिखाई दे रहा है, ये क्या है जी, धब्बे समान, गुच्छा समान, तो ये पेनक्रियाटिक एसिनी है। और इसमें पाए जाने वाले एक सेल को हम लोग बोलते हैं एसिनर सेल, ठीक है। पेनक्रियाटिक एसिनी है, उसी पेनक्रियाटिक एसिनी में कॉन्सिस्ट ऑफ एसिनर सेल, मतलब इसमें जो सेल पाए जाएंगे उनको एसिनर सेल कहते हैं। और देखो ये यहाँ से भी पेनक्रियाटिक जूस स्रावित होंगे, ठीक है। और जो है यहाँ पर देखो डक्ट के पास जो है डक्ट सेल पाए जाते हैं जिससे एच बाइकार्बोनेट आयन का स्रावण होता है। इसको हम लोग जो है डिटेल से जानने वाले हैं, ठीक है।
तो ये सारे जो पेनक्रियाटिक जूस बनाते हैं, सारे स्रावित होकर के कलेक्ट हो जाते हैं और यही जो है पेनक्रियाटिक डक्ट के माध्यम से बाहर पेनक्रियाटिक जूस के रूप में इसमें डाउडेनम में खुलते हैं। यहाँ पर क्या पाया जाता है? यहाँ पर डाउडेनम पाया जाता है, ठीक है, डी मतलब डाउडेनम, ठीक है। अब हम लोग जानने वाले हैं कि बाइकार्बोनेट आयन का स्रावण कैसे होता है। तो देखो बच्चों, यह जो है डक्ट सेल है, ठीक है, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर जान चुका है, ये क्या है, ये डक्ट सेल को लिया गया है और ये ल्यूमेन को लिया गया है, ठीक है, और किसको लिया गया है, ब्लड वेजल को, ठीक है। यहाँ पर ब्लड वेजल होंगे तो उसको लिया गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये ब्लड वेजल है, ये डक्ट सेल है और ये ल्यूमेन है, मतलब जहां से क्या, यहाँ से ये ल्यूमेन है, खोखली जगह, ठीक है। तो ब्लड वेजल से जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है ब्लड वेजल में, आप लोग जानते हैं गैस है, तो यह ब्लड वेजल से डक्ट सेल में इंटर करता है। तो डक्ट सेल में पाए जाने वाला जो H2O है उससे यह जो है बाइकार्बोनेट आयन के रूप में H2OCO3 का फॉर्म बना लेते हैं, ठीक है। और H2CO3 जो है यह ब्रेकडाउन हो जाता है, अलग हो जाता है H plus ion में और बाइकार्बोनेट आयन में, ठीक है। तो यह बाइकार्बोनेट आयन जो है सोडियम बाइकार्बोनेट सिम्पोर्टर पंप द्वारा यह ल्यूमेन में चले आते हैं। ल्यूमेन से ये कहाँ चले जाएंगे, डाउडेनम में चले जाएंगे ना, डाउडेनम, ठीक है। मतलब ल्यूमेन से कहाँ जाएंगे, pancreatic duct, pancreatic duct, pancreatic duct, PD मतलब पेनक्रियाटिक डक्ट से डाउडेनम में खुल जाएंगे, ठीक है। और जो ये हाइड्रोजन आयन है, यह हाइड्रोजन जो है सोडियम पोटे सोडियम हाइड्रोजन एंटीपोर्टर द्वारा यह ब्लड वेजल में चले जाते हैं। एंटीपोर्टर मतलब कि एक अंदर जाएगा तो दूसरा जो है इधर आएगा, तो ये हाइड्रोजन आयन जो है अंदर जाता है और सोडियम आयन उस समय डक्ट सेल में आता है, ठीक है। और डक्ट सेल में आने के बाद यह सोडियम आयन जो है यह सोडियम बाइकार्बोनेट सिम्पोर्टर, मतलब एक साथ एक ही तरफ भेजने वाले को सिम्पोर्टर आयन बोलते हैं, ठीक है। तो इसके माध्यम से ये दोनों यहाँ ल्यूमेन में आ जाते हैं और यह हाइड्रोजन आयन जो है यह ब्लड वेजल में चला जाता है और यहाँ पर एक एटीपी यूज होता है और एडीपी प्लस आईपी में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब यह एक्टिव ट्रांसपोर्ट है, इसमें एनर्जी लग रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड एक बार और जो है ये जल के मॉलिक्यूल्स जो है आर पार जाते रहते हैं ब्लड वेजल से डक्ट सेल, डक्ट सेल से ल्यूमेन, ठीक है। क्योंकि ये जो वाटर है ये भी क्या है, पेनक्रियाटिक जूस का कंपोनेंट है, इसको भी कहाँ जाना है, डाउडेनम के पास जाना है, डाउडेनम में खुलना है एक साथ मिल करके। एक बार फिर देखिए, ब्लड वेजल से कार्बन डाइऑक्साइड आता है, डक्ट सेल से एच टू ओ होता है, ठीक है, जो मिल करके H two C O three बनाते हैं, इसका ब्रेकडाउन हो जाता है तो एच प्लस आयन और बाइकार्बोनेट आयन में टूट जाते हैं। एच प्लस आयन जो है सोडियम हाइड्रोजन जो एंटीपोर्टर द्वारा एक अंदर चला जाता है ब्लड वेजल में और सोडियम आयन जो है इधर आ जाता है। सोडियम आयन फिर यह बाइकार्बोनेट आयन के साथ सिम्पोर्टर साथ साथ कहाँ चले आते हैं? ल्यूमेन में चले आते हैं, फिर डाउडेनम में ये बाहर हो जाएँगे। तो इस प्रकार जो है श्रावण होता है डाउडेनम में, ठीक है, इसका। यहाँ पर देखो, ये चैनल का नाम है, ये रेड वाला चैनल का नाम क्या है? सोडियम हाइड्रोजन एंटीपोर्टर, जो एक्टिव ट्रांसफ़र है, क्योंकि यहाँ एटीपी लग रहा है, और यह ब्लू वाला जो है सोडियम बाइकार्बोनेट सिम्पोर्टर है, जो एक साथ साथ ये वाला, ठीक है। और bicarbonate ion is released by the only duct cell of pancreatic not acini. केवल डक्ट सेल से ही स्रावित होता है किसका? बाइकार्बोनेट आयन का एसिनी से स्रावित नहीं होता है। देखिए, यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा, केवल और केवल इस डक्ट सेल से ही बाइकार्बोनेट आयन का स्रावण होता है। इस एसिनी से देखो, यहाँ पेनक्रियाटिक एसिनी है तो पेनक्रियाटिक एसिनी से स्रावण जो है नहीं होता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। अब देखिए जो पेनक्रियाटिक जो बाइकार्बोनेट आयन है, उसका फ़ेज़ ऑफ़ पेनक्रियाटिक सेक्रेशन, कि पेनक्रियाटिक जो बाइकार्बोनेट आयन बोल दिया जाए या फिर जो जूस हैं वो कब कब जो है स्रावित होते हैं। तो सिफेलिक पोर्शन से, मतलब जब हम लोग जो है किसी फ़ूड को खाते हैं तो स्टिमुलस मिलता है, ठीक है, वेगस नर्व द्वारा। वेगस नर्व द्वारा पेनक्रियाज को जो है स्टिमुलस मिलता है और उस समय जो है पेनक्रियाटिक जूस जो है स्रावण होता है। तो सिफेलिक फ़ेज़ मतलब ये इतना फ़ेज़ को क्या बोलते हैं? सिफेलिक फ़ेज़ बोलते हैं, ठीक है। तो 20 परसेंट सिक्रेशन जो है पेनक्रियाटिक सिक्रेशन होता है जब हम लोग कुछ चीज़ खाते हैं, तब जो है वेगस नर्व जो है पेनक्रियाज को सिग्नल भेजता है किसके लिए? पेनक्रियाटिक जूस सिक्रेट करने के लिए। सिफेलिक फ़ेज़ 20 परसेंट सिक्रेशन जब हम लोग देखते हैं या टेस्ट करते हैं खाने का या उसको सूंघते हैं, स्मेल मतलब या सोचते हैं उसके बारे में, तब बाय वेगस नर्व। यदि नहीं मिल रहा है तो ज़्यादा मत सोचना, नहीं तो पेनक्रियाटिक जूस स्रावित हो जाएगा, है ना, बिना खाए ही। देखो अब है गैस्ट्रिक फ़ेज़। गैस्ट्रिक फ़ेज़ में मतलब जब ये खाना खाए हम लोग, यह खाना कब हो, कब? जब जो है यह जो है गैस्ट्रिक फ़ेज़ मतलब स्टमक में आ जाएगा। ये क्या है? स्टमक है ना, स्टमक, स्टमक में आ जाएगा तो 10 परसेंट स्रावण होता है पेनक्रियाटिक जूस का। When food enter into stomach by vagal nerve, देखो वेगल रिफ्लेक्शन, वेगल नर्व द्वारा रिफ्लेक्शन एंड एंडोक्राइन फ़ंक्शन, और जो है वेगल नर्व द्वारा रिफ्लेक्शन मिलता है, सिग्नल मिलता है पेनक्रियाटिक जूस सिक्रेशन होने में, बाइकार्बोनेट आयन सिक्रेट होने में। उसके बाद देखिए इंटेस्टाइनल फ़ेज़, जब खाना जो है कहाँ आ जाता है? इंटेस्टाइन में। ये क्या है? इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन।
मेनली स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाता है, तब 70 परसेंट सिक्रेशन होता है बाइकार्बोनेट आयन। इस समय जो है, जब फ़ूड जो है when food enter into duodenum जब फ़ूड जो है डाउडेनम में आ जाता है, तब जो है वहाँ हार्मोन काम करता है सिक्रेटिन और सीसीके कोलसिस्टोकाइनिन इसका पूरा नाम क्या है? कोलसिस्टोकाइनिन यहाँ लिखा हुआ है। तो सिक्रेटिन और सीसीके कैसे काम करते हैं? देखो फ़ूड आ गया स्टमक में, ठीक है, तब एचसीएल भी सिक्रेशन होता है और जो है कौन? पेनक्रियाटिक जूस भी सिग्नल होता है, ठीक है, वेगल नर्व द्वारा। उसके बाद फ़ूड जब कहाँ आ जाता है, ये डाउडेनम वाले पार्ट जो इंटेस्टाइन का पार्ट है, तब जो है यहाँ की सेल क्या करते हैं, ब्लड वेजल में सेक्रेटिन हार्मोन सिक्रेट करते हैं और सिक्रेटिन और जो है सिक्रेटिन हार्मोन, ठीक है, तो सिक्रेटिन हार्मोन जो है एस सेल को एक्टिव करते हैं, सिक्रेट करते हैं, ठीक है, एस मतलब सिक्रेट। और यह जो है देखो, ये जो सिक्रेटिन है ये डक्ट सेल में जाता है। देखो ये जो डाउडेनम की सेल से क्या निकलता है, सिक्रेटिन निकलता है, और यह सिक्रेटिन जो है यह पेनक्रियाज की डक्ट सेल को स्टिमुलेट करता है बाइकार्बोनेट आयन स्रावण करने के लिए, ठीक है, आप लोग ध्यान से सुनेंगे। और जो है ये डाउडेनम की सेल जो है कोलसिस्टोकाइनिन सीसीके का भी स्रावण करते हैं, तो यह कोलसिस्टोकाइनिन जो है यह एसिनी में काम करता है, ठीक है, जो गुच्छा पाया जाता है ना उस पे काम करता है यह कोलसिस्टोकाइनिन, वहाँ के जो पेनक्रियाटिक जूस वगैरह को सिक्रेट करने के लिए। तो सिक्रेटिन हार्मोन डक्ट सेल में काम करता है, कोलसिस्टोकाइनिन जो है यह एसिनी में काम करता है। यहाँ कमेंट है, पढ़ लेते हैं। From stomach the acid HCl stimulate the wall of duodenum, ठीक है, HCl जब यहाँ से खाना खाएँगे तो HCl के साथ मिल जाएगा, ठीक है, काइम बन जाएगा। तब जो है यहाँ सिग्नल मिलता है, इस सेल को बोला जा रहा है डाउडेनम की सेल को, तब टू सीक्रेट सिक्रेटिन, सिक्रेटिन श्रावण होता है, तब ये देखो सिक्रेटिन श्रावण हो गया, ये फ़ूड जो है जब इसमें टच होता है तब। But fatty acid and amino acid stimulate, और जो है कुछ फैटी एसिड और एमिनो एसिड भी स्टिमुलेट कर सकते हैं। मतलब यहाँ जो एमिनो एसिड है और जो और जो और जो फैटी एसिड है वह कोलसिस्टोकाइनिन को एक्टिव करते हैं, फिर कोलसिस्टोकाइनिन ब्लड वेजल के माध्यम से एसिनी को स्टिमुलेट करता है, लेकिन जो HCl है और जो फ़ूड है वह सिक्रेटिन हार्मोन को जो है स्टिमुलेट करते हैं, ठीक है, यह मेजर डिफरेंस है। Secretin and CCK reach through blood circulation, blood circulation में चले जाते हैं। सिक्रेटिन क्या करता है देखिए, stimulate the duct of the pancreatic Duct cell of pancreas for bicarbonate ion secretion. देखो सिक्रेटिन जो है बाइकार्बोनेट आयन सिक्रेशन के लिए डक्ट सेल को जो है स्टिमुलेट करता है। But CCK stimulate the pancreatic acini for the digestive enzyme secretion. और सीसीके जो है डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रेशन करने के लिए एसिनी को जो है स्टिमुलेट करता है। यहाँ कुछ डायग्राम बना हुआ है, देखिए रेट ऑफ पेनक्रियाटिक सिक्रेशन, ये जो है पेनक्रियाटिक सिक्रेशन को दर्शा रहा है। और जो है यहाँ जो है in pancreas of, in pancreas of. तो देखो जो ये ब्लू वाला सिंबल है यह वाटर और सोडियम बाइकार्बोनेट को स्रावन दिखा रहा है, और जो रेड वाला है वह एंजाइम को शो कर रहा है। तो एचसीएल में देखो ज्यादा क्या होता है, एचसीएल जो पेनक्रियाटिक जूस है उसमें जो बाइकार्बोनेट आयन है और वाटर है उसका लेवल ज्यादा होता है, जबकि एंजाइम थोड़े से कम होते हैं। सोप में देखो वाटर एंड सोडियम बाइकार्बोनेट, देखो ये, ये देखो यहाँ पर सोडियम बाइकार्बोनेट है, ये वाला सिंबल, तो ये ज्यादा होते हैं। और जो है इसकी तुलना में जो एंजाइम है, ठीक है, ये एंजाइम का सिंबल है, ये थोड़ा सा ज्यादा रहता है। लेकिन पेप्टॉन्स में देखेंगे तो इसमें वाटर एंड सोडियम बाइकार्बोनेट थोड़ा सा कम और जो है एंजाइम जो है लेवल जो है ज्यादा होता है, ठीक है जी। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस पार्ट पूरे पेनक्रियाज का, एंडोक्राइन फंक्शन ऑफ पेनक्रियाज, कि पेनक्रियाज में जो एंडोक्राइन फंक्शन है जो एक परसेंट होता है, बाकी 99% क्या होता है, एक्सोक्राइन फंक्शन होता है, उसको जानेंगे। तो देखिए यह जो है यहाँ पर डक्ट सेल पाए जाते हैं, ठीक है, ये क्या है, डक्ट सेल है, और ये पेनक्रियाटिक डक्ट है, पेनक्रियाटिक डक्ट, और ये जो है डक्ट सेल, डीसी मतलब डक्ट सेल, पीडी मतलब पेनक्रियाटिक डक्ट, और ये जो है एसिनी है, पेनक्रियाटिक एसिनी। और यहाँ पर देखो एक परसेंट जो है एंडोक्राइन फंक्शन होता है, तो उस एक परसेंट वाले पार्ट में जो है, ठीक है, बहुत सारे सेल होते हैं, जैसे alpha cell, beta cell, gamma cell, PP cell होता है, ठीक है, और बीच में ये ब्लड वेजल। तो हम लोग देखेंगे जिसको एक साथ आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस में क्या-क्या पाए जाते हैं, तो अल्फा सेल या उसी को बोलते हैं ए सेल, जो 20% स्रावण होता है, ठीक है, 20% इसका ग्लू ग्लूकेगोन हार्मोन का स्रावण होता है। और यह ग्लूकेगोन हार्मोन क्या करता है, increase blood level glucose, increase blood in glucose level, ठीक है, increase blood in glucose level by glycogenolysis. तो इसको ध्यान से सुनिए, जो अल्फा सेल है जिसको ए सेल के नाम से जानते हैं, वहां से 20 परसेंट ग्लूकेगोन हार्मोन स्रावण होता है जो ब्लड में ग्लूकोज लेवल को बढ़ा देता है ग्लाइकोजेनोलाइसिस माध्यम से। ग्लाइकोजिनोलाइसिस मतलब देखिए यहाँ लीवर में पाए जाने वाले जो ग्लाइकोजन है उसको ग्लूकेगोन हार्मोन जो है छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है और ग्लूको और ब्लड में जो है ग्लूकोज लेवल को बढ़ा देता है। कब? जब ब्लड में ग्लूकोज की कमी हो जाता है। ग्लू ग्लाइकोजिनोलाइसिस मतलब ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन और ब्लड में ग्लूकोज लेवल को बढ़ाना, ठीक है। आप लोग देखते होंगे एक निश्चित कंडीशन के बाद जब हम लोगों को भूख लगते रहता है, फिर भूख नहीं लगता है, है ना, खाना टाइम पे नहीं मिलता तो भूख नहीं लगता है, तो उस समय ये ग्लूकेगोन हार्मोन ही हम हम पर दया करता है और जो है जो लीवर में जमा किए हुए ग्लाइकोजन को ब्रेक डाउन करके ब्लड में भेज देता है, जिससे एनर्जी मिलता है, इसीलिए भूख नहीं लगता है। लेकिन सोचो जिसके लीवर में ग्लाइकोजन ही नहीं है और तो उसको भूख लगते ही रहेगा, ठीक है, भूख बंद नहीं होगा। जिनको ऐसा, क्या आप लोग के साथ ऐसा हुआ है? आप लोग कमेंट कर सकते हैं। ये हो गया। अब देखो जो बीटा सेल है या बी सेल बोलते हैं, उसे 60 से पैंसठ परसेंट, ठीक है, पूरा 100 परसेंट है तो 20 परसेंट तो ग्लाइको ग्लूकोगेन हो गया, फिर 60 से पैंसठ परसेंट इंसुलिन हार्मोन हार्मोन का सिक्रेशन होता है। इंसुलिन हार्मोन क्या करता है? डिक्रीज ब्लड ग्लूकोज लेवल, मतलब कि यह जो बी सेल है, इंसुलिन जो है, यदि ब्लड में ग्लूकोज लेवल ज्यादा है, ठीक है, तो उस ग्लूकोज को यह ग्लाइकोजेनेसिस के माध्यम से ग्ला, ग्लाइकोजन में चेंज कर देता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में चेंज कर देता है। कौन? इंसुलिन। जबकि ग्लाइकोगोन जो है ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में चेंज कर देता है, ठीक है। और देखो डेल, डेल्टा सेल या डी सेल, ठीक है, मैं गामा सेल बोल दे रहा था, सॉरी, ये डेल्टा सेल है तो या डी सेल, तो 10 से 15 परसेंट जो सोमेटोस्टेटिन सिक्रेशन होता है। सोमेटोस्टेटिन क्या करता है? ग्लूकोजन, ग्लाइकोजन और इंसुलिन सिक्रेशन को कंट्रोल करता है। ज्यादा सिक्रेट हो गए तो रोक देता है इसको, इंसुलिन सराउंड को, और ज्यादा सिक्रेशन हो गए तो ग्लाइकोजन सिक्रेशन को भी रोक दे, रोक देता है। ठीक ठाक है तो सिक्रेट होने देते हैं, मेंटेनेंस करता है, मतलब कंट्रोल करता है कौन? सोमेटोस्टेटिन। और पीपी सेल, एफ सेल पांच परसेंट होता है, जो पेनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड वगैरह कुछ श्रावण होते हैं, ठीक है। इसका फंक्शन जो है कोई ज्ञात नहीं है अभी तक रिसर्च में। आप लोग वीडियो देख रहे हैं, आपको ज्ञात है तो आप कमेंट कर सकते हैं, अभी तक की जानकारी में ज्ञात नहीं है, ठीक है, ठीक है बच्चे लोग। तो ये हो गया, ये हम लोग जान चुके हैं।
तो आज के लिए इतना ही। बाकी नेक्स्ट पार्ट में हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लीवर के बारे में जानने वाले हैं। तो यहाँ तक, इतनी दूरी तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, इसका नोट्स आप लोग डाउनलोड कर लेना। ओके, आप अपना ख्याल रखना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से पढ़िए, आगे बढ़िए।